इस वीडियो में हम देखेंगे SBI PO mains 2017 के लिए आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और क्या एक्सपेक्टेड एग्जाम पैटर्न है जो हो सकता है इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिले, मतलब किन क्वेश्चंस पे आपको फोकस करना है अपनी इन 15-20 दिनों की तैयारी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था मुझसे कि SBI PO mains के लिए स्ट्रेटजी में कुछ बताऊं कि किस तरीके से उनको तैयारी करनी चाहिए, SBI PO mains को कैसे फेस करना चाहिए। तो सबसे पहले तो कि अगर आप अभी मेंस की पंद्रह बीस दिनों में तैयारी करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा मुझे डाउट होगा आपके सिलेक्शन पे। ये जो तैयारी है आपको साथ साथ में ही करनी चाहिए थी शुरुआत से, और अगर आपने शुरुआत में भी अगर थोड़ी बहुत तैयारी की है तो आप यहाँ पे फ़ायदा उठा सकते हैं इन पंद्रह से बीस दिनों का। तो यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा सबसे पहले तो एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, कितने नंबर के कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, कितना टाइम मिलेगा, और उसके बाद हम देखेंगे कि हर एक सेक्शन से क्या क्वेश्चंस आने की संभावना है और कहाँ पे आपको फोकस करना चाहिए, कितना समय देना चाहिए अभी पढ़ने के लिए। तो सबसे पहले मैं अगर एग्ज़ाम पैटर्न की बात करूँ तो ये जो मेंस का आपका एग्ज़ाम होगा ये ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दो रूप में होगा। मतलब आपको ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम भी देना होगा और उसके साथ साथ डिस्क्रिप्टिव पेपर भी देना होगा। यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव आपका टेस्ट होगा, आज मैं यहाँ पे इस आधे पोर्शन की ही बात करूँगा। ये जो डिस्क्रिप्टिव वाला आपका पोर्शन है इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है ये केवल एसबीआई में ही नहीं बल्कि अभी हम देख रहे हैं कि अलग अलग जो एग्जाम्स हो रहे हैं Bank PO के, डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स ले रहे हैं, उनमें भी पूछा जा रहा है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट। तो इसलिए मैं डिस्क्रिप्टिव टेस्ट का वीडियो एक अलग बनाऊंगा कि कैसे आपको प्रिपेयर करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, और जब आप लिखेंगे तो क्या बातें होंगी जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, जिसको ध्यान में रख करके आप एसे या फिर लेटर लिखें तो आपको अच्छा नंबर मिल सके। तो जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा वो आपका चार सेक्शंस में डिवाइडेड होगा और टोटल 155 क्वेश्चंस आएंगे। मतलब 155 यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जिनका नंबरिंग कितना है, 200 मार्क्स के ये क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, मतलब आप या आप यहाँ से ये समझ सकते हैं कि हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है, ऐसा फिक्स नहीं है। किसी का जो नंबर होगा एक क्वेश्चन का डेढ़ नंबर का वो होगा, किसी में दो नंबर का होगा, किसी में कम होगा, एक नंबर से कम के भी क्वेश्चंस हो सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे जो टोटल टाइम आपको मिलेगा वो मिलेगा तीन घंटे का, और पेपर का पैटर्न कैसा होगा, ऑनलाइन होगा। ठीक है, ये डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होगा वो पचास नंबर का आपका होगा। यहाँ पे एसे और लेटर राइटिंग आपसे पूछी जाती है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो मैं शायद चार या पांच क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। ये आधे घंटे का पेपर होगा और ये भी कैसा होगा, ऑनलाइन मोड का ही होगा, मतलब पेन एंड पेपर नहीं होगा जैसा एसएससी वगैरह में होता है। यहाँ पे आपको कंप्यूटर पे टाइप करके ही इस एग्जाम को पास करना होगा। ठीक है, और जब आप ऑब्जेक्टिव टेस्ट पास करते हैं तभी आपकी डिस्क्रिप्टिव वाली कॉपी चेक होती है, फिर जो आप डिस्क्रिप्टिव एग्जाम देते हैं वो चेक होता है। तो अगर डिस्क्रिप्टिव टेस्ट आपको चेक करवाना है तो आपको यहाँ पे मेहनत करनी होगा ऑब्जेक्टिव टेस्ट के लिए। अगर आप ऑब्जेक्टिव में ही फेल हो जाते हैं, डिस्क्रिप्टिव बहुत अच्छा आपने करके भी आया तो उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो आपका चेक भी नहीं होने जाता है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि क्या कुछ वो सेक्शंस हैं, किसमें कितना टाइम है, कितने क्वेश्चंस हैं, वो सारी चीज़ें हम अलग अलग देख लेते हैं। तो ऑब्जेक्टिव टेस्ट की बात कर लें, सबसे पहला नंबर आता है डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन का, कि डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन से टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे, 35 क्वेश्चंस आपके पूछे जाने वाले हैं और इन क्वेश्चंस पे आपको टोटल नंबर कितने मिलेंगे, 60 नंबर ये मिलने वाले हैं, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि हर एक क्वेश्चन का एक नंबर है, ये फिक्स नहीं है। तो इससे आपको पता चलता है कि यहाँ पे जो डेटा एनालिसिस या डेटा इंटरप्रिटेशन का एक क्वेश्चन होगा वो कितने नंबर का होने वाला है, लगभग 1.714 नंबर का ये क्वेश्चन होगा। और यहाँ पे जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन फोर्थ होगी। तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि 0.25 नंबर नहीं कटेंगे, वन फोर्थ होगा, मतलब इसका आप वन फोर्थ निकालेंगे तो सबके लिए नेगेटिव मार्किंग भी अलग अलग होगी। यहाँ पे अगर आप देखते हैं Reasoning के लिए, तो यहाँ पे Reasoning के 45 क्वेश्चंस होंगे, कितने नंबर के, 60 नंबर के क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पे देखिए आपको टाइम भी दिया गया, मतलब इसके लिए आपको 45 मिनट का समय मिलेगा डेटा एनालिसिस के लिए, और Reasoning सेक्शन के लिए आपको कितना समय दिया गया है, 60 मिनट का। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे समय Reasoning में आपको ज़्यादा मिल रहा है डेटा इंटरप्रिटेशन की तुलना में, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चंस भी ज़्यादा है। इससे 10 क्वेश्चंस ज़्यादा आपके Reasoning सेक्शन में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज की अगर बात करें तो 35 क्वेश्चंस होंगे और 40 नंबर के क्वेश्चंस होंगे। जैसे Reasoning में अगर देखें तो 1.33 लगभग एक क्वेश्चन के लिए नंबर होगा, तो यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज के लिए 1.13 नंबर के आपके क्वेश्चन होंगे, ऐसे ही लगभग में। और यहाँ पे समय आपको मिलेगा 40 मिनट का, ठीक है। तो आपके लिए पर्याप्त समय होगा इंग्लिश लैंग्वेज को करने का, ओके। और जो यहाँ पे जनरल या बैंकिंग अवेयरनेस या फिर इकोनॉमी का जो सेक्शन एक पूछा जाता है मिला जुला करके, वो आपका 40 क्वेश्चंस होंगे और वो 40 नंबर के होंगे, मतलब एक नंबर का ये क्वेश्चन आपका होगा। और इसके लिए 35 मिनट आपको दिया गया, जो मेरे ख्याल से मोर देन इनफ होता है, क्योंकि यहाँ पे आंसर आता रहता है तो आपको इंतजार नहीं करना पड़ता, कुछ सोचना नहीं पड़ता। तो ये टोटल हो जाते हैं 155 क्वेश्चंस जो कि होंगे 200 नंबर के, और समय आपको मिलेगा कितना, 180 मिनट। लेकिन ये क्या है, कंसोलिडेटेड नहीं है, टोटल नहीं है, आपको सेक्शनल यहाँ पे ये जो टाइम है वो मिल रहा है। ऐसा नहीं कि तीन घंटे पूरे पेपर के लिए हैं। 45 मिनट DI के लिए मिलेगा, Reasoning और कंप्यूटर एप्टीट्यूड के लिए 60 मिनट मिलेगा, इंग्लिश के लिए 40 मिनट, और फिर जो आपका जीए वाला सेक्शन है उसके लिए 35 मिनट का समय यहाँ पे आपको अलॉट होगा और उसी के हिसाब से आपको एग्जाम देना होगा। तो ये मेरे ख्याल से एक स्ट्रक्चर आपको समझ में आना चाहिए। और ख़ास बात यहाँ पे नंबर वाली है और निगेटिव मार्किंग वाली है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। मतलब अगर आप मैथ का एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे खतरा ज़्यादा है, क्योंकि नंबर ज़्यादा कटेंगे आपके, ठीक है। यहाँ पे आपका जीए का एक क्वेश्चन गलत होगा तो केवल 0.25 नंबर ही कटेंगे, क्योंकि एक नंबर का एक क्वेश्चन है। लेकिन ये लगभग आपका दो नंबर का क्वेश्चन हो जाता है, पौने दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे होता है, तो ये ज़्यादा खतरनाक है। तो इस हिसाब को आपको शुरू से ही दिमाग में बैठा के चलना होगा अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं SBI PO mains की तो, ओके। आगे हम देखें कि डेटा एनालिसिस और डेटा इंटरप्रिटेशन में क्या क्या आपका आ, आ सकता है या फिर किन बातों पे आपको ध्यान रखना चाहिए अभी जो आप तैयारी कर रहे हैं उसको लेकर के। तो जो डेटा एनालिसिस वाला पार्ट है या डेटा इंटरप्रिटेशन का पार्ट है, नाम से पता चलता है कि यहाँ पे आपका DI सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे आपको DI के जो डिफरेंट चार्ट्स हैं वो पता होने चाहिए, जैसे पाई चार्ट हो गया या फिर मिसिंग DI हो गई, टेबल चार्ट हो गया, बार ग्राफ हो गया, केसलेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिसे पैराग्राफ DI या कई बार हम इसे वेन डायग्राम के नाम से भी जानते हैं, लाइन ग्राफ हो गया और मिक्स्ड ग्राफ हो गया। इन सब की आपको प्रिपरेशन करनी होगी और इसके लिए आपको दिन में कम से कम तीन घंटे का समय निकालना होगा कि आप तीन घंटे तो केवल अपने DI पे ही फोकस करिए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे मैथ वाले सेक्शन में, ये आपके 35 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चंस एक क्वेश्चन का आपको 1.71 नंबर मिलेगा। तो अगर इसमें ज़्यादा आप करेक्ट क्वेश्चन करते हैं तो ज़्यादा आपके चांसेस हैं सेलेक्ट होने के, ठीक है। तो ये बड़ा सा ट्रिकी खेल यहाँ पे खेला जाता है। तो आप क्या करिए कि तीन घंटे कम से कम इस पर फोकस करिए, अलग अलग तरह के DI को सॉल्व करने की कोशिश करिए। ध्यान रखिए कभी भी किसी DI के लिए ऐसा मत सोचिए ये मैंने पहले किया हुआ है अब क्यों करूं। प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा रहेगी, कैलकुलेशन ही आपको मेन पकड़ना है। ऐसा नहीं कि DI में कुछ ऐसा पूछ लेगा कि आपको समझ नहीं आएगा। DI में पूछेगा सब कुछ, आपको समझ में भी सब कुछ आएगा, लेकिन वहाँ पे मेन क्या फंडा रहेगा कि कैलकुलेट आप कितनी जल्दी कर पाते हैं। जितना तेज आप कैलकुलेट कर पाएंगे उतनी ही चांसेस हैं आपके सेलेक्ट होने के। और कैलकुलेट जल्दी कैसे हो पाएगा? जब आपकी प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी रहेगी। प्रैक्टिस अच्छी नहीं है फिर आपको कोई भी सेलेक्ट नहीं करवा सकता है इसमें। तो DI सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है इस क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वाले सेक्शन का। और दूसरा जो पार्ट आएगा उसमें आपके बहुत तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, Data Sufficiency से क्वेश्चंस हो सकते हैं, लगभग तीन से चार पांच क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। प्रोबेबिलिटी से भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो अगर आपने प्रोबेबिलिटी नहीं पढ़ रखी है तो इसको जाके जरूर पढ़ लीजिए। प्रोबेबिलिटी के वीडियोस भी मैंने दिए हुए हैं, मैं कोशिश करूंगा प्रोबेबिलिटी पे कुछ और नए वीडियोस लाऊं ताकि आपको और कुछ आइडिया मिल सके। अच्छा, बहुत आसान क्वेश्चंस बन सकते हैं प्रोबेबिलिटी से, आप आसानी से कर लेंगे, कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगी। केवल कहने भर का होता है कि बहुत कठिन होता है, एक बार आप कर लेते हैं तो बहुत आसान हो जाता है। और मेन ये यहाँ पे क्या है, मैथमेटिकल इनइक्वलिटीज, मतलब क्वाड्रेटिक या फिर क्यूबिक इक्वेशन से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पिछली बार क्यूबिक इक्वेशन से क्वेश्चन आया था। अब जिन लोगों को क्यूबिक इक्वेशन नहीं पता है कैसे सॉल्व करते हैं, मैंने वीडियो बना रखा है, आपको क्यूबिक इक्वेशन Study Smart डालना होगा, वो आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन और क्यूबिक इक्वेशन बहुत अच्छे से तैयार करके रखिएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक नया पैटर्न आया है जिसमें क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू करके कुछ लोगों ने कहा है कि उस पर सर वीडियो दीजिए, मैं कोशिश करूंगा उस पर वीडियो देने के लिए। उससे रिलेटेड अगर आपके पास क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, ठीक है।
तो इस पूरे चैप्टर का अगर मैं बात करूं तो एक तो क्या है कि इसको आप कभी मिस नहीं कर सकते, ये आपकी डेली प्रैक्टिस का हिस्सा होना चाहिए। और तीन घंटे तो केवल आपको देने हैं अपनी DI को मजबूत करने में। जितना ज़्यादा आप कैलकुलेट करेंगे उतना ही अच्छा है। बाकी का जो पोर्शन है उसको आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लीजिए। Data Sufficiency करना चाहते हैं, Data Sufficiency का मतलब क्या है, अब कुछ लोग सोच रहे हैं इसमें Time And Work और वो सब तो आया नहीं, भाई साहब वो यही Data Sufficiency में ही आपको दे देगा, ठीक है। Time And Work या टाइम स्पीड डिस्टेंस वाला जो क्वेश्चन होता है ये Data Sufficiency में ही आपसे पूछ लेगा और Data Sufficiency का क्वेश्चन भी हो जाएगा और आपसे जो मिसलेनियस क्वेश्चंस होते हैं वो भी करवा लेगा, ठीक है। दोनों काम आपसे यहीं पे करवा लिया जाएगा। तो ये बड़ा ध्यान आपको रखना होगा। तो इसके लिए आप जो मिसलेनियस क्वेश्चंस हैं जैसे time and work, time speed distance, उसको थोड़ा सा तैयार करके रखिए अच्छे से, ओके। और ये तो मेरे ख्याल से पाँच नंबर आप सब लोगों को मिल जाने चाहिए अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं तो। क्वाड्रेटिक क्वेश्चन और क्यूबिक क्वेश्चन, क्यूबिक क्वेश्चन देख के कुछ लोग घबरा सकते हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, वीडियो देख लीजिए, एकदम आसानी से आप कर पाएंगे। तो टोटल मैं कहूँगा मैथ के लिए, जिनकी मैथ कमज़ोर है या जिनकी मैथ अच्छी है, सबके लिए कम से कम आप दिन में तीन से पाँच घंटे का समय दीजिए मैथ के लिए, ओके। तीन से पाँच घंटे रेगुलर प्रैक्टिस अपनी कीजिए। अब कुछ लोग सोचेंगे इतना पढ़ना होगा, चौबीस घंटे हैं आपके पास, अभी आपके पास पंद्रह से बीस दिन होंगे तैयारी करने के लिए SBI PO mains के लिए। इसमें अपनी जी जान लगा दीजिए, समझ लीजिए एक तरीके का युद्ध है जो आपको जीतना ही जीतना है किसी भी कंडीशन पे। तो इस चौबीस घंटे में आप कोशिश करिए कि कम से कम पंद्रह घंटे पढ़ सके। मैं क्या कह रहा हूँ, मिनिमम, ओके, मिनिमम पंद्रह घंटे पढ़ने की आदत डेवलप करिए और इस हिसाब से पढ़िए। ये पंद्रह से बीस दिन अगर आपने इतना पढ़ लिया तो आपको सिलेक्ट होने से कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो ये तो बात हुई डेटा एनालिसिस की, डेटा इंटरप्रिटेशन की। नेक्स्ट मैं बात करूं Reasoning और कंप्यूटर एप्टीट्यूड की। ये DI के बाद मेरे ख्याल से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है और सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा आपके लिए एग्जाम में भी करने में और प्रिपरेशन के दौरान भी आपको काफ़ी यहाँ पे मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें मैं कहूँगा कि आप डेली से कम से कम चार घंटे इस पे दीजिए, चार घंटे इसमें दीजिए इसकी प्रिपरेशन के लिए, ओके। इसमें आपसे क्वेश्चंस ज़्यादातर बनेंगे, जैसे लॉजिकल Reasoning हो गया, यहाँ से दस से बारह पंद्रह क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। इसके वीडियोस मैंने दिए हुए हैं आपको, स्टेटमेंट एजम्पशन, स्टेटमेंट आर्गुमेंट, ये सारे जो वीडियोस होते हैं ये लॉजिकल Reasoning के पार्ट होते हैं। दस से पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं तो कहता हूँ कॉमन सेंस Reasoning है। कॉमन सेंस अगर आप अपना सही रखते हैं तो बिना प्रिपरेशन के भी आप इसमें से नंबर उठा सकते हैं। फिर भी अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो चैनल पे जा करके आप देख लीजिए लॉजिकल Reasoning की वीडियोस, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे इनको सॉल्व करना है। दस से पंद्रह ये क्वेश्चंस यहाँ से आपके फिक्स रहते हैं आने, और ये बहुत ही आसान होता है पाना। फिर यहाँ पे Data Sufficiency से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर जो Data Sufficiency तो मेरे ख्याल से आप सब लोग कर लेंगे, मतलब इसमें क्या क्या होगा कि ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन बना के दे देगा Data Sufficiency में, और आपके फ्लोर अरेंजमेंट को देख सकता है Data Sufficiency में, या फिर जो हम देखते हैं बड़ा छोटा करके कि कौन किससे ज़्यादा भारी है कौन किससे हल्का है, वैसे क्वेश्चन Data Sufficiency में बना के दे सकता है। मतलब जो मिसलेनियस वाला पार्ट होता है ना, उसको Data Sufficiency में भी मिला के पूछ लिया जाता है। फिर जो नेक्स्ट होता है सबसे हार्ड, वो क्या होता है, पजल। पजल यहाँ पे जो आप अब जो पजल आपको देखने को मिलेगी वो मल्टीपल वेरिएबल की होगी और काफ़ी हार्ड होती है, वेरी हाई लेवल ये क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, ठीक है। तो ये वेरी हाई लेवल के लिए आपको तैयारी भी अच्छे से करनी होगी और मैं कहूँगा कि दिन में कम से कम आप कम से कम चार पजल सॉल्व करिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की, ठीक है। कम से कम चार पजल सॉल्व करिए, कोशिश करिए कि चार पजल आप सॉल्व कर सकें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की। पजल सॉल्व करने सिर्फ पजल में ही आपका दिमाग नहीं विकसित होता है, बल्कि आप चीज़ों को बहुत ही अच्छे ढंग से समझ पाते हैं कैसे उनको सॉल्व करना है। और जो मैथ वगैरह का सेक्शन होता है वो भी आपका काफ़ी इंप्रूव होता है, क्योंकि आप अपने सोचने में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट ला लेते हैं अगर पजल आप अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं तो। फिर नेक्स्ट जो आता है वो होता है कम, ये मशीन इनपुट आउटपुट का जो सेक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपको कम से कम पाँच नंबर, कम से कम पाँच नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इसके भी वीडियोस मैंने बना रखे हैं न्यू पैटर्न और ओल्ड पैटर्न दोनों के, तो दोनों ही आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जा करके। और बहुत अच्छे से इसकी कम से कम आप एक यहाँ से क्वेश्चन रोज ट्राई करिए, मतलब पंद्रह से बीस दिन है ना आपके पास, तो आप क्या करिए, एक क्वेश्चन अगर रोज ट्राई करते हैं तो एक क्वेश्चन के हिसाब से आप जब तक आपका पेपर होगा आप बीस क्वेश्चन ट्राई कर चुके होंगे, और बीस क्वेश्चन मेरे ख्याल से इनपुट आउटपुट के लिए मोर देन इनफ है, आप क्रैक कर सकते हैं एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएगा आसानी से। ओके, फिर आते हैं मिसलेनियस में। तो मिसलेनियस में बहुत अलग अलग तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, रैंकिंग के, ऑर्डरिंग के, ब्लड रिलेशन के, Direction Sense के, ये सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं कि एक नंबर में अलग अलग। और यहाँ पे एक और पार्ट में कहूँगा कि जो अल्फ़ाबेट वाला सीरीज होता है उसको आप जरूर पढ़ के जाइएगा। ये बड़ा ट्रिकी है, ये पूछा जाएगा, मुझे अभी तक लग रहा है कि अल्फ़ाबेट सीरीज जरूर पूछी जाएगी। अब पूछी जाए तो अच्छी बात है, तो इसको तैयार करके रखिएगा अपने लिए। ओके, इसके क्वेश्चन आप लगा लीजिएगा चार पांच, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कैसे इसको सॉल्व करना है, मतलब अटकने वाला केस ना रहे एग्जाम में जा करके देखिए यार ये क्वेश्चन कैसे होगा। ओके, फिर नेक्स्ट मैं बात करूं कंप्यूटर एप्टीट्यूड की, क्योंकि यहाँ पे Reasoning के साथ ही कंप्यूटर एप्टीट्यूड जोड़ा गया है। ये कंप्यूटर अवेयरनेस नहीं है, कंप्यूटर एप्टीट्यूड है। तो इसकी तैयारी के लिए आप क्या करिए, जैसे Binary Coding वगैरह के जो वीडियोस होते हैं वो आप देख के रखिए कि बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कैसे कन्वर्ट होता है, हेक्साडेसिमल से बाइनरी कैसे कन्वर्ट होता है। तो ये सारे वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैंने इसकी वीडियो बना के रखी है, Binary Coding नाम से आपको प्लेलिस्ट में मिलेगी, ऊपर ही मिल जाएगा, मेरे ख्याल से चौथा या पांचवा प्लेलिस्ट होगा, उसको आप जाके देख सकते हैं, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ से पाँच नंबर के क्वेश्चंस आपके कम से कम पूछे जाएंगे और वो पाँच नंबर आप एकदम श्योर शॉट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पजल में केवल आप अटकेंगे यहाँ पे, क्योंकि जो एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे उसमें आप पजल को सबसे पहले ऐसा मत करिएगा पजल से शुरुआत करिएगा फिर फंस जाएंगे। पजल से शुरुआत करने के बजाय आप लॉजिकल Reasoning सॉल्व करिएगा, Data Sufficiency सॉल्व करिएगा, इनपुट आउटपुट सॉल्व करिएगा और कंप्यूटर एप्टीट्यूड सॉल्व करिएगा। मतलब यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये आपका टोटल 45 के क्वेश्चंस आपके बनेंगे और इतने भी क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व कर लेते हैं, पजल को मैं छोड़ दूं क्योंकि पजल आपके हो सकता है तीन पजल आए पंद्रह नंबर को लेकर के, तो आप आसानी से 25 से 30 क्वेश्चंस ये सॉल्व कर सकते हैं। ओके, ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आप 25 से 30 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। टाइम आपको दिया गया मोर देन इनफ, 60 मिनट का, एक घंटे का टाइम मिलेगा, तो 25 से 30 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद समय बच रहा है तो आप पजल में जाइए, जुटिए, आसान है। अब आपके पास अगर 15 मिनट का समय बचता है, आपने एक या दो पजल भी सॉल्व कर ली तो मोर देन इनफ है, आपके सेलेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन ये जो मैं कह रहा हूँ इतना आसान नहीं है जितना मैं आसानी से कह दे रहा हूँ। इसके लिए आपको भरपूर प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी। तो कह रहा हूँ कि चार घंटे कम से कम प्रैक्टिस करिए, उसमें चार पजल कम से कम अलग अलग सॉल्व करिए, एक इनपुट आउटपुट का कम से कम क्वेश्चन सॉल्व ही करिए। लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चन आप सॉल्व करिए, जितना ज़्यादा आप सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ता है लॉजिकल रीजनिंग में, ठीक है। एकदम मतलब टेंशन लेने की बात ही नहीं होगी लॉजिकल रीजनिंग के लिए आपको, ठीक है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा आता है तो उतना ही ज़्यादा आपको ये लगेगा कि उतना ही अच्छा आप पेपर कर पाएंगे रीजनिंग का। ओके, कंप्यूटर एप्टीट्यूड का जैसे मैंने बताया Binary Coding वाला, इसके लिए आपको करना क्या होगा, दिन में कम से कम दो चार अपने मन से ही बना करके Binary Coding वगैरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो कर लेने होंगे। ओके, जिससे आपको एक प्रॉपर वे रहेगा कि आप एकदम यूज टू हैं, ऐसा नहीं कि आपने छोड़ दिया फिर आप एग्जाम में जब जाएं तो आपको थोड़ा सा समय लगे सोचने में, अच्छा कैसे कन्वर्ट करते थे, भूल गया, दो से भाग करना था या दो से गुणा करना था, कैसे था, तो वो वाला केस नहीं रहेगा अगर आप डेली करते रहेंगे। तो चार घंटे मेरे ख्याल से इनफ हैं अगर आप इसको देते हैं तो रीजनिंग के सेक्शन के लिए। अब ये आपके लिए एक युद्ध की तरह है, normal day to day life नहीं है कि आराम से आप चौबीस घंटे में बारह घंटे सोइए, बारह घंटे जगिए, उसमें भी छः घंटे खेलने कूदने में बिता दीजिए, छः घंटे में थोड़ा सा दोपहर में फिर सो लीजिए, दो तीन घंटे दिन में पढ़ाई करिए, ऐसे करेंगे तो नहीं सेलेक्ट हो पाएंगे। अब ये जो पंद्रह बीस दिन बचे हुए हैं इसमें आप पंद्रह घंटे कम से कम पढ़िए और जी जान लगा दीजिए, सिलेक्शन हो के रहेगा। आलस करेंगे तो सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। ओके, नेक्स्ट मैं बात करूँ इंग्लिश लैंग्वेज की, तो इंग्लिश लैंग्वेज में आपके 35 क्वेश्चंस आएंगे, 40 नंबर के क्वेश्चंस होंगे। और इंग्लिश में काफ़ी यहाँ पे हम हर बार देखते हैं कि इंग्लिश में ही सबसे ज़्यादा पैटर्न चेंज हमको देखने को मिलता है। SBI PO में या किसी भी एग्जाम में इंग्लिश में बहुत बार आपको फंसाया जाता है मेंस के एग्जाम में। तो उसके लिए आप क्या करिए कि यहाँ से एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आरसी आपको पूछा जाएगा, इकोनॉमी या बिजनेस से रिलेटेड आपको मिलना ही मिलना है। काफ़ी लेंदी होगा, ऐसा नहीं होगा कि बहुत छोटा सा दो चार लाइन का होगा, काफ़ी लंबा चौड़ा पैराग्राफ पूछा जाएगा, काफ़ी घुमा के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। ये तो आपका पूछा ही जाना ये तय है। इसी से रिलेटेड या तो इस पैराग्राफ से रिलेटेड आपसे सिनोनिम एंटोनिम्स पूछे जा सकते हैं, या फिर जैसा भी हमने देखा था अलग से भी पूछे जा सकते हैं सिनोनिम्स या एंटोनिम्स। यहाँ पे कुछ नई चीज़ें हैं, जैसे सेंटेंस कनेक्टर, ये आपका नया इंट्रोड्यूस हुआ है कैट लेवल के, मतलब कैट के जो एग्जाम्स होते हैं उसमें पूछा जाता है कि आपको दो सेंटेंस दे देंगे और फिर ऑप्शन में आपको चॉइसेस दे देंगे कनेक्टर्स अलग अलग, कहेंगे कि आप किसी एक कनेक्टर का इस्तेमाल करके कैसे इन दोनों सेंटेंसेस को एक कर सकते हैं, चाहे आप उस कनेक्टर को शुरुआत में जोड़ दीजिए, चाहे इन दो सेंटेंसेस के बीच में जोड़ दीजिए, मोस्ट अप्रोप्रिएट जो होगा वही आपका सही आंसर होगा। इस पे आप कहेंगे तो मैं आपको वीडियोस दूंगा, आप कमेंट करके बताइएगा कि कहाँ पे आपको प्रॉब्लम होगी, मैं उसी पे वीडियो आपको दूंगा। मेरी कोशिश है इस पे आपको कुछ वीडियोस दूं जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसी तरह आपका पैरा कंप्लीशन एक आपका आता है। पैरा कंप्लीशन में क्या होगा कि आपको एक पूरा पैराग्राफ दिया रहेगा, ठीक है, मतलब दो चार लाइन आपको दिया रहेगा और उसके बाद उसके नीचे ऑप्शन दिया रहेगा जिसमें कहेगा कि आप बताइए इस पैराग्राफ का कंक्लूजन के रूप में कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसी पैराग्राफ की थीम को आपको पढ़ना होगा, क्या पैराग्राफ कह रहा है, उसके आधार पर क्या कंक्लूजन निकल सकता है, ताकि वही कंक्लूजन आप लगाइए तो पैराग्राफ आपका कंप्लीट हो जाए। तो वो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके SBI PO में पूछे जा सकते हैं। फिलिंग दी ब्लैंक्स हो सकता है, या फिर कह लें क्लोज टेस्ट हो सकता है, या फिर डबल फिलर्स भी आपके पूछे जा सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज से। और एक यहाँ पे ये है थीम बेस्ड क्वेश्चन, जिसके मैंने वीडियोस आपको पहले ही दे रखे हैं। English New Pattern करके एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी जिसमें कम से कम चौदह वीडियोस मैंने दे रखे हैं, तो वो तो पूरी देख डालिए, जिसमें आपको अलग अलग तरह के जो नए नए पैटर्न के क्वेश्चन है वो देखने को मिलेंगे। उसमें अभी सेंटेंस कनेक्टर और पैरा कंप्लीशन नहीं देखने को मिलेगा, जो कुछ ही दिन में मैं वो भी वीडियोस आपके डाल दूंगा उसमें। ओके, तो ये अगर आप SBI PO की तैयारी करें उसके लिए भी फायदेमंद होगा, आईबीपीएस की तैयारी करें उसके लिए भी फायदेमंद होगा। तो यहाँ से आपको क्या होगा, थीम बेस्ड क्वेश्चन में क्या रहता है कि आपको चार पांच यहाँ पे ऐसे लिखा रहेगा ए बी सी डी ई करके, ये आपको लिखे रहेंगे सेंटेंसेस, और कहेगा कि इसमें से एक सेंटेंस ऐसा है जो यहाँ पे जो सेंटेंसेस लिखा है आउट ऑफ कंटेक्स्ट है, मतलब वो कहीं और का ही सेंटेंस यहाँ पे आपको दे दिया गया है ऑप्शन के रूप में, तो कौन सा है वो आपको बताना होगा। तो आपको एक एक लाइन को पढ़ना होगा, देखना होगा कौन सा ऐसा सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है जिसका यहाँ पे होना कोई जरूरी नहीं है, तो वही आपको टिक करके हटाना होगा। तो वो होता है थीम बेस्ड क्वेश्चन। तो ये आपके इंग्लिश लैंग्वेज से पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज की प्रिपरेशन के लिए आपको करना क्या है, मैं तो कहता हूं कि अगर आप अच्छे से तैयारी करें तो इस पैंतीस नंबर में आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एरर डिटेक्शन वाला पोर्शन अगर आप छोड़ दीजिए तो भी आप अच्छे से यहाँ पे तैयारी कर सकते हैं। कैसे कि आपको करना क्या है कि कम से कम यहाँ पे इंग्लिश को कम से कम आपको तीन घंटे देने हैं डेली के। तीन घंटे में आपको करना क्या है, तीन घंटे में आपको सेंटेंस कनेक्टर वाले क्वेश्चंस को करना है, पैरा कंप्लीशन को करना है, क्लोज टेस्ट करना है, और जो थीम बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको ट्राई करना है, जिससे आपका एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा इंग्लिश को लेकर के। और जब बार बार आप इंग्लिश पढ़ेंगे उसके बीच में कुछ शब्द ऐसे भी होंगे जिनकी मीनिंग्स आपको पता नहीं होंगी, तो उनको आप तुरंत के तुरंत पढ़ के कहीं ना कहीं नोट भी करते रहिएगा, जिससे आपका सिनोनिम और एंटोनिम वाला ये जो चैप्टर है ये भी आपका क्लियर होता रहेगा। और अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की तो बहुत अच्छा है आपके लिए। न्यूज़पेपर वगैरह अगर पढ़ रहे हैं तो आप यहाँ से भी क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको कम से कम तीन घंटे का समय देना होगा। और एग्जाम में जब आप जाएंगे तो कभी भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से स्टार्ट मत करिएगा। हाँ, सिनोनिम एंटोनिम अगर आता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में पूछा जाता है तो वहां से आप स्टार्ट कर सकते हैं, वो आसानी से आप बता सकते हैं सिनोनिम्स या एंटोनिम्स।
फिर आप कौन से क्वेश्चन को कर सकते हैं, पैरा कंप्लीशन कर सकते हैं, बड़ा आसान होता है इसको करना। क्लोज टेस्ट कर सकते हैं, थीम बेस्ड क्वेश्चन को आप कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप इंग्लिश पढ़ के समझ सकते हैं अर्थ क्या है उसका, तो आसानी से आप ये समझ जाएंगे कि इसमें कौन सा ऐसा सेंटेंस है जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, जिसका यहाँ पे कोई मतलब नहीं, फालतू की बात की गई है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप पहले करिए, फिर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में अगर टाइम बच जाता है आपके पास तो आसानी से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को कर सकते हैं, नहीं बचता है तो कोई बात नहीं, बहुत आसानी से आप इंग्लिश सेक्शन को क्लियर कर सकते हैं इन तीन चार चीज़ों को कंप्लीट करके ही। ओके, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। फिर नेक्स्ट मैं बात करूं जनरल बैंकिंग या इकोनॉमी के जो, या जीए कह लूँ जनरल अवेयरनेस, वहां से क्वेश्चंस क्या क्या बनेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट तो आपका रहेगा करंट अफेयर। करंट अफेयर से क्वेश्चंस आएंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, जनवरी से लेकर के मई तक का जो भी करंट अफेयर है सब कुछ पढ़ डालिए, ठीक है। जनवरी इसलिए लिया, थोड़ा सा आप कहते हैं कि अपनी रेंज को बढ़ा लीजिए जिससे जो रिस्क फैक्टर है वो कम हो जाए। ओके, तो जनवरी से लेकर के मई तक का जो भी करंट अफेयर है वो पढ़ डालिए। और ध्यान रखिए कि जो करंट अफेयर भी आप पढ़िए उसमें बैंकिंग और फाइनेंस वाला तो एकदम आपको पता ही होना चाहिए क्या कुछ हुआ है इस इस पाँच या चार महीनों के दौरान, ठीक है। दूसरा आपका पूछा जाएगा बैंकिंग या फाइनेंशियल अवेयरनेस से क्वेश्चन। तो यहाँ पे बैंकिंग या अवेयरनेस से क्वेश्चन करने का मतलब क्या है कि अभी जो हाल फिलहाल में करंट अफेयर में जो घटा है वो नहीं, बैंकिंग अवेयरनेस से यहाँ पे एक तात्पर्य होता है कि जो बैंक के लेकर के कुछ फिक्स चीज़ें होती हैं, जैसे एसएलआर क्या होता है, सीआरआर क्या होता है, चेक्स के टाइप्स क्या होते हैं, इस चेक का मतलब क्या होता है, और आपके जैसे इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं। अभी जैसे मैं इकोनॉमिक्स पे वीडियोस दे रहा हूँ, डेफिसिट का मतलब क्या है, ये सारी चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए, तभी आप अच्छे से यहाँ पे जो जीए वाला सेक्शन है इसमें थर्टी प्लस स्कोर कर सकते हैं। ध्यान रखिए इसमें आप थर्टी प्लस आसानी से स्कोर कर सकते हैं अगर आपने अच्छी तैयारी की है शुरुआत से। तो करंट अफेयर पूरा रट मारिए क्योंकि यहीं से क्वेश्चंस बनेंगे। और ध्यान रखिएगा कि कभी भी जब आप पढ़ते हैं, कई बार मैंने देख, देखा है कि जब आप तैयारी करते हैं तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को वेबसाइट से अलग अलग देखते हैं कि अगर प्रधानमंत्री ने कहीं पे गए थे, उन्होंने कोई भी योजना का उद्घाटन किया या कुछ भी नया प्रोग्राम चलाया तो वो कहाँ था, तो आप उसी के अनुसार पढ़ते हैं। और फिर यहाँ पे जब क्वेश्चन बनेगा तो एसबीआई जरूरी नहीं कि वही क्वेश्चन पूछे, एसबीआई पूछ लेगा कि प्रधानमंत्री इस इस जगह पे गए थे, उन्होंने किस योजना का उद्घाटन किया था, किस प्रोग्राम को चलाया था, तब आप फंस जाते हैं। तो इस केस में मैं कहूँगा कि आप लाइन बाय लाइन अगर पढ़ें करंट अफेयर को तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा अच्छे से आपको चीज़ें याद रहेंगी कि क्या हुआ था, कब हुआ था, कहाँ हुआ था, वो सारा कुछ आपको समझ में आएगा। लास्ट में जो क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा वो Static Gk से बनता है। Static Gk की मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना के रखी है, मतलब रिवर, डैम, करेंसी, ये डैम आपका कौन सी नदी पे बना है, ये कौन सा नेशनल पार्क है, कहाँ पे स्थित है, इसमें से कौन सा है जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये सब मैंने Static Gk में आपको प्रोवाइड कर रखा है और बैंकिंग अवेयरनेस के भी बारह तेरह वीडियोस हैं और इकोनॉमिक्स से भी आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इकोनॉमिक्स पढ़ना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि यहाँ पे आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव पेपर में ऐसे वगैरह अगर आपको लिखने को हो गया और आपको सही से जानकारी नहीं है टर्म्स की, बातों की, तो आप अच्छे से उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे अपने शब्दों में, तो वो भी बहुत ही फ़ायदेमंद करेगा। तो ये क्या होगा कि आप Static Gk के प्लेलिस्ट से जा करके सारे वीडियोस देख लीजिए, बहुत अच्छे से आपको याद भी हो जाएगा हर एक चीज़। और इकोनॉमिक्स की वीडियो भी देख के रखिए, जिससे आपको बहुत इंप्रूवमेंट मिलेगी चीज़ों को समझने में, जो भी जनरल अवेयरनेस या बैंकिंग से आता है सब कुछ आसानी से समझ में आ जाएगा। तो इसकी तैयारी के लिए मैं कहूँगा कि रोज़ कम से कम बस एक घंटे ही दीजिए, तो मेरे ख्याल से एक या दो घंटे दे दीजिए। अगर आपने पहले से तैयारी नहीं कर रखी है तो मेरे ख्याल से मोर देन इनफ होगा। अगर आप दो दो घंटे रोज़ भी दीजिए और आपकी ग्रेस्पिंग पावर अच्छी है, अच्छे से आप पकड़ लेते हैं सब, जितनी बार मतलब पढ़ते हैं तो नाइन्टी परसेंट अगर आपको याद रहता है चीज़ें को, तो बहुत आसानी से आप इस सेक्शन में थर्टी प्लस स्कोर कर सकते हैं। ओके, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये पैंतीस क्वेश्चन नहीं, यहाँ पे चालीस क्वेश्चंस हैं और चालीस नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एक नंबर का एक क्वेश्चन ये होगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। तो अभी हमने देखे चार सेक्शन जिनमें आपको प्रिपरेशन करनी है, कैसे आपको टाइम डिवाइड करना है, सुबह शाम कब उठना है, कब सोना है, कब जागना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बस इतना ध्यान रखिएगा कि कम से कम पंद्रह घंटे तो आपको पढ़ना है, उसके पहले आपको सोना नहीं है। ठीक है, पंद्रह घंटे हो जाएं कम से कम, और आपको ये लगता है कि हाँ अब आपने प्रिपेयर कर लिया है, अब इसके बाद आपको अब थक गए हैं, अब बिल्कुल भी पढ़ा नहीं जाएगा, तो आप सो सकते हैं, आप जो करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन अभी तो आपको जी जान लगा करके पढ़ना होगा अगर सिलेक्शन लेना है तो। अगर आलस ही करना है, सोना ही है, तो आप आसानी से सो भी सकते हैं, उसके लिए तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है। ठीक है, सेलेक्ट होना है तो इस समय युद्ध स्तर पे आपको तैयारी को ले जाना होगा, क्योंकि सभी अच्छे ही लोग मेंस दे रहे होंगे, कोई भी इसमें ऐसा बच्चा नहीं होगा जो ऊपर के लेवल पे तैयारी करके आया होगा और ऐसे ही अंधे तुक्के में उसका आंसर सही हो गया होगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा आपकी प्रिपरेशन में और आपको थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलेगा, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को और धारदार बना सकते हैं और औरों से और अच्छा यहाँ पे आप परफॉर्म कर सकते हैं। डिपेंड करता है आपकी मेहनत के ऊपर, आप कितना मेहनत कर रहे हैं। बाकी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, रिसोर्सेज भी आपको बता दिए हैं कहाँ से आपको क्या-क्या मिलेगा। जो नहीं आपको मिल रहा है तो वो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, उसकी वीडियोज़ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको अब समझ में आ गया होगा। और लोगों के साथ भी आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, क्योंकि सभी लोगों को मेहनत खुद से ही करनी है। कम से कम उनको पता तो होना चाहिए कि कितनी इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी उनके हाथ में है जिसको वो कैश कर सकते हैं और इससे उनकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। उनकी ही नहीं, उनकी आने वाली जो पीढ़ियां हैं उनकी भी ज़िंदगी बदल सकती है अगर आप इन पंद्रह बीस दिनों में अच्छे से मेहनत कर लेते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, जिससे मुझे पता लगेगा कि मेरे द्वारा क्रिएट किया गया जो प्रयास है कितना सफल रहा, आपको कितना समझ में आया। और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके।
तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहेगी और आप कहीं ना कहीं एक दिन जरूर सेलेक्ट हो जाएंगे एज अ पीओ, और आपकी सरकारी नौकरी से सिर्फ आपकी ही किस्मत नहीं, आगे आने वाली आपकी पीढ़ियों की भी किस्मत बदल सकती है। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.